नमस्कार दोस्तों, आज के हफ्ते का हमारा सवाल है कि मिरर टेक्निक क्या है। तो दोस्तों, मिरर टेक्निक एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही इफेक्टिव टेक्निक है जो हमें, अगर हमें कोई हेल्प अवेलेबल नहीं है या हम किसी और की हेल्प नहीं लेना चाहते हैं हमारे किसी भी मेंटल इमोशनल प्रॉब्लम के लिए, तो मिरर टेक्निक हमारी बहुत हेल्प करता है। मिरर टेक्निक में सबसे पहले तो हमें हमारी आंखों में देखकर खुद से या तो सवाल पूछने होते हैं या अफर्मेशंस लेने हैं या बातें करनी है। हम इसमें से कुछ भी कर सकते हैं। It depends on your problem. ये हमारे जो इश्यूज है, हमारे प्रॉब्लम्स है, उसके मुताबिक होता है। अगर हमारा सेल्फ एस्टीम यानी हमारा आत्मसम्मान बहुत लो है तो स्पेसिफिकली हमें मिरर टेक्निक में अपनी खुद की आंखों में आंखें डालकर अपना नाम लेकर ये कहना बहुत ज़रूरी है, और वो भी दिन में कई बार और रोज़ कम से कम एक महीना। कोई भी टेक्निक आप यूज़ करते हो तो कम से कम एक महीना उसे यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको रिजल्ट्स मिलने लगते हैं। हाँ, कई बार रिजल्ट्स जल्दी भी मिलने लगते हैं, आठ दिन में, दस दिन में, पंद्रह दिन में, लेकिन कम से कम जैसे कि किसी मेडिसिन का कोर्स होता है तीन दिन का, आठ दिन का, तो उसी तरह एक महीना आपको ये टेक्निक, कोई भी टेक्निक जब आप शुरू करते हैं मेंटल लेवल का, तो उसे करना बहुत ज़रूरी होता है ताकि आप पूरी तरह उस टेक्निक का फ़ायदा उठा सके। तो अगर आपका सेल्फ एस्टीम की प्रॉब्लम है, आपका आत्मसम्मान बहुत लो है, आप खुद को नॉट वर्थ समझते हो कि मैं कुछ भी नहीं हूँ या मैं लायक नहीं हूँ किसी अच्छी बात के लिए, तो आपको ये कहना है मिरर में देखकर, खुद की आंखों में देखकर कि खुद का नाम लेकर मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और मैं तुम्हें जैसी हो वैसी एक्सेप्ट करती हूँ, स्वीकार करती हूँ। अब देखिए, जब आप बार बार दिन में दो चार बार ये आईने में देखकर, अपनी खुद की आंखों में देखकर ये सेंटेंसेस बोलते हैं, तो कितना अंदर से आपको कितने सारे रिएक्शंस मिलना शुरू हो जाता है। तो पहले तो हो सकता है कि आपको समझ में नहीं आएगा कि इन रिएक्शंस को कैसे हैंडल करें, डील करें, लेकिन आप गौर से देखते रहिए तो धीरे-धीरे अगर उसमें नकार है, अगर उसमें विरोध है, अगर उसमें आश्चर्य दिख रहा है कि हाउ कम, कैसे क्या मैं अपने आप को जैसी हूँ वैसे स्वीकार करती हूँ, ये सब होगा। लेकिन जब आप करते रहेंगे कंटिन्यूअसली और ये बोलते रहेंगे आंखों में देखकर, तो कुछ दिनों बाद आप अपने आप को सच में प्यार करने लगोगे और अच्छे लगने लगोगे। जो भी आपकी कमियां, खामियां, बुराइयां आपको लगती थी ना, आप एक्सेप्ट करोगे उसे आसानी से कि ठीक है, अगर है तो मुझे बदलना है और मैं बदल सकती हूँ, लेकिन उसके लिए मुझे बुरा कहने की, खुद को धुतकारने की या नॉट वर्थ समझने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मिरर टेक्निक बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। दूसरी बात है, अगर आपको बहुत सारे सवाल है आपके मन में खुद के बारे में या खुद के दुनिया के बारे में कि ऐसे रिलेशनशिप्स क्यों हैं या ऐसे ही मेरे साथ क्यों हो रहा है, तो भी आप अपनी आँखों में देखकर अपने आप से ये सवाल पूछ सकते हैं कि इसका क्या मतलब है, ये क्यों हो रहा है मेरे साथ, कहाँ से आ रहा है ये। हो सकता है कि आपको जब तक आदत नहीं हो जाती सबकॉन्शियस से कनेक्ट होने की, तब तक आपको शायद कोई जवाब ना मिले, लेकिन आंखों में देखकर पूछते रहने की आदत आपको कम से कम एक महीना, आपको एक्सपेक्ट नहीं करना है कि आपको जवाब मिलेगा ही, क्योंकि जब तक आप कनेक्ट नहीं होते हो सबकॉन्शियस में सारे सवालों के जवाब होते हैं हमारे, तो आपको जवाब नहीं मिलेंगे। लेकिन जैसे ही आप सबकॉन्शियस के साथ कनेक्ट होने लगते हो, जब बार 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 आप पूछते रहते हो खुद की आंखों में देखकर, मिरर में देखकर, तो आपको जवाब भी मिलने लगते हैं। या फिर तीसरी बात यह है कि अगर आपको कोई अफर्मेशन लेना है और आपको लगता है कि मैं कौन से स्टेज पे हूँ, मैं अफर्मेशन को इजीली एक्सेप्ट करती हूँ या मुझे लगता है कि ये इम्पॉसिबल है मेरे लिए होना, जैसे कि वेट लॉस का लीजिए, तो आप अपनी आंखों में देखकर वो अफर्मेशन लो कि I am of perfect weight, मेरा वेट परफेक्ट है, चाहे वो ना हो, लेकिन फिर भी आंखों में देखकर बोलिए तो आंखों में से आपको आंसर्स मिलने शुरू हो जाएंगे कि आपको परफेक्ट वेट के लिए कैसे क्या बदलना है, और वो अपने आप होने लगेगा, आपको बाहर से कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये अफर्मेशंस के लिए भी बहुत काम आता है। मिरर टेक्निक जितना सिंपल लगता है उतना ही इफेक्टिव है, उतना ही बहुत ताकतवर है, पावरफुल है। तो आप करके देखिए, क्योंकि मैं तो हमेशा जब से मैंने सीखा है मैं हमेशा यूज करती हूँ और मिरर टेक्निक से मुझे बहुत सारे फायदे मिले हैं। तो आप भी इसे करके देखिए और आपको अगर अच्छा लगा, आपको कुछ फायदा हुआ तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइए, और जब आपको फायदा होगा आप दूसरों के साथ भी इसे शेयर कीजिए। धन्यवाद।